हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू मैं इस्टडी फीट चैनल जैसा कि दोस्तों उत्तर प्रदेश माधिमिक सिच्छा सेवा चैनल बोर्ड ने भी गियति जारी कर दी है जिस टीजिटी कि आप शे महिने से इंतजार कर रहे थे ओ भरती अब आ चुकी है दोस्तों आप अप दिर मत कीजिए लग जाए तैयारी में अब इंतजार मत कीजिए क्योंकि दोस्तों एपी जे अब्दुलकलाम ने कहा है कि इंतजार करने वाले को सिर्फ उतना ही मिलता है जितना कोशिस करने वाले छोड़ देते हैं तो दोस्तों बिग्यापन संख्या एक बटा 22 पसेचित इसना तक सिच्छक यानि TGT की विग्यप्ति जारी कर दी गई है और इसके आलाइन आवेदन लेने का प्रारमभिक थी 9-6-22 और सुल्क जर्मा करने की प्रारमभिक थी 9-6-22 और दोस्तों आवेदन पंजी करोर की अंतिमति थी 3-7-2-22 और आवेदन सुल्क जमा करने हैं तो अं और आवेदन सुमिट करने की अंतिमति थी 9-7-2-22 है और दोस्तों कुल 3,549 पदों की विश्चे वार भरती निकाली गरी हैं और दोस्तों अभियर्थियों द्वारा चैने www.up यसcssb.org पर आवेदन किया जाएगा इसके अत्रिक्त अन्यकिष्ट भी माध्यम से प्रेसित आवेदन सुल्क नहीं किये जाएंगे तीक है और आलाइन आवेदन भरने के लिए विश्चित अनुदेश चैन बोर्ड की वेबसाइट पर उपलब्द है यों संचिप्त अनुदेश इस अधिसुत्या के पैरा कि दो में दिये गए हैं दोस्तों और अजोस्तों जो है विख्या पी जो पदों की शंख्या है घट अथवा बढ़ सकती है जब तक एक जाम नहीं हो जाएगा एक जाम हो सकती है ठीक है अब बात करते हैं जो निधाय सुल्क रखा गया है आवेदन सुल्क उसके बारे जैसा कि दस्तु अना रच्छित यानि शमानने वर्ग के लिए आविदान सुल्क 700 रूपे ठीक है अनलाइन प्रक्रिया सुल्क 50 रूपे यानि कोई एड़ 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 एस के लिए कुल साहे चार सु रूपे अनि पिछड़ा वर्ग के लिए भी 700 रूपे अनलाइन प्रक्रिया सुल्क 50 रूपे और अनुसुचित जाती के लिए 400 रूपे अनुसुचित जन जाती के लिए 200 रूपे रखा गया है अब बात करते हैं किस बिसे में कितना सीट है कुल कितने विग्यप्ति आया हुआ है जैसे कि दुखतों इंगलिश में टूटल 511 पद बालक वर्ग में आया हुआ है जिसमें से जनरल में 275, OBC 156, S689, NST1 पद कुल 511 पद और हिंदी में टूटल 509 पद के लिए विग्यप्ति आया है जिसमें से जनरल 294, OBC 125 और S689, NST1 पद यानि कुल 509 पद गड़ित में कुल 508 पद आया हुआ है जिसमें से जनरल 296, OBC 147, NST65 कुल 508 पद एंड समाजिक विग्यान में जनरल के लिए 156, OBC के लिए 103, NST के लिए 77, NST के लिए एक भी पद नहीं है यानि कि NST के लिए एक पद है यानि कि 377 कुल पद संस्कित के लिए जनरल के लिए आपका 191, OBC 45, NST28 कुल 264 पद साररिक सिच्छा, साररिक सिच्छा में कुल 157 पद है दोस्तों बहुत ही कम पद है ठीक है कमपडिशन बहुत ही हार्ड होगा इस बार तो साररिक सिच्छा में 157 कुल पद है जिसमें से बालक वर्ग में 157 कुल पद है जिसमें से जनरल के लिए 98, OBC 40 या C19 पद है कुल 157 पद जबकि दोस्तों पिछली बार 500 से जदा पद थे नेक्स्ट है बिग्यान बिग्यान में जनरल के लिए 285, OBC 135, OBC 89, कुल 499 पद ग्री बिग्यान में जनरल के लिए 76, OBC के लिए 41, NAC के लिए 22, कुल 149 पद इसे तरह कला में कुल 132 पद, वारिज में कुल 38 पद, संगीत गायन में कुल 7 पद, कृसी में कुल 47 पद, जिव बिग्यान में कुल 49 पद, उर्दू में कुल 12 पद, एन संगीत वदन में कुल 4 पद यारी टोटल 323 यानि 323 पद बालक वर्ग में आया हुआ है, अब बात करते हैं दोस्तों बालिका वर्ग में कितना सिट है, तो कुल 326 सिट है, उसमें से इंगलिस में टोटल 46 सिट, हिंदी में 48, गड़ित में 25, समाजी बिग्यान में 46, संस्कीत में 27, असारारिक सिच्छा में बस 13 टोटल सिट है, जिसमें से जनरल में 8, OBC में 4, और 80 में 1 सिट है, दोस्तों, इतना कम बालिका वर्ग में सिट दिया है, जिसमें फाइट करना बहुत ही, मुस्किल होगा, इसलिए तयारी जम कर कीजिए, अभी से लग जाईए, एक मिनट फी टाइम वेस्ट मत कीज दोस्तों, बिग्यान में कुल 41 पद है, ग्रिभ बिग्यान में 40 पद है, कला में 16 पद है, कुल, संगित गायन में बालिकाओं के लिए 16 पद है, अजिव बिग्यान में only 1 पद है, ओ भी, OBC में, और दोस्तों, इसमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होगा, इसमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, इंटर्वियू नहीं है, और जितने जादे से जादे कोश्चन को आप हल करेंगे, उतना ही आपका सेलेक्शन असानी से होगा, तो दोस्तों, आपको प्रिप्रेर होना पड़ेगा, आप जल्दी से तयार हो जाएए, और इतन दिन लापरवाही किये, तो किये, लेकिन अब रेडी हो जाएए, दोस्तों, क्योंकि सीट इस बार बहुत ही कम है, उसके हिसाब से महनत बहुत जादे है, क्योंकि सब भी लोग तयारी में लगे हुए है, दोस्तों, और इसमें जो डेली बेसेस पे लगा हुआ है, उसी का स इसक्रिप्शन में दे दिया है, तो दोस्तों, बस लग जाए, पूरे मन से, पूरे एनरजी से एक सीट आपको लेना है, तो दोस्तों, यदि आप फीजिकल एजुकेशन से रिलेटेट सबजेक्ट की तयारी करना चाहते हैं, तो मेरे चैनल पे चाहे हो, टीजिटी, पीज आपको लेज़ेगे हैं, तो दोस्तों, फर्स्त बार विजिट कर रहे हैं, तो चैनल को सबस्क्राइब कर लेजिए, बिल आइकन को फ्रेस कर लेजिए, जिससे न्यू वीडियो का आपडिट आप तक पहुचता रहे, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आपने टापि के साथ तब तक के लिए जाहें